नमस्कार मित्रों, आपका हार्दिक स्वागत है saralbhasha चैनल पर। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, बढ़ती उम्र के साथ हमारा वजन भी बढ़ता जाता है और चाहे आप पुरुष हो या चाहे कोई महिला हो, हर किसी के जीवन में एक ऐसा समय आता है जब वेट को कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। आज हम जी रहे हैं एक फास्ट फूड के युग में। फास्ट फूड कल्चर जो है हमारे देश में घर करता जा रहा है। पहले ये कल्चर सिर्फ बड़े-बड़े शहरों में था मित्रों, अब छोटे-छोटे गांव में, कस्बों में, हर जगह ये कल्चर अपने पंख फैला रहा है। ऐसे छोटे बच्चे भी हैं जो ओबेसिटी से ग्रस्त हो गए हैं। हर कोई आज चाहता है कि weight loss हो जाए, वो स्लिम एंड ट्रिम दिखें, उनकी बॉडी मस्कुलर दिखे, वो जवान दिखें, प्रेजेंटेबल दिखें, है कि नहीं मित्रों? आज मैं आपको कोई भी इम्प्रैक्टिकल टिप नहीं बताने वाला हूँ मित्रों। मैंने बहुत सारे वीडियो देखे, बहुत सारे आर्टिकल पढ़े भी, लेकिन ज़्यादातर वीडियोस में और आर्टिकल्स में क्या है, ऐसे टिप दिए हुए हैं कि जो आप अपनी लाइफ में फॉलो नहीं कर सकते हैं या जिन्हें फॉलो करना बहुत ही टेढ़ी खीर होगी आपके लिए। इसलिए मैं आपको बताता हूँ कुछ ऐसे टिप्स जिससे आपका वज़न एकदम से कम हो जाएगा। रेगुलरली आपको थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मैं कुछ उदाहरणों के साथ इसे एक्सप्लेन करूँगा। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है मित्रों। आपसे विनम्र निवेदन है, पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। देखिए, अगर हेल्थ के बारे में बात करते हैं तो एक नेताजी हमारे माइंड में आते हैं, वो हमारे honourable prime minister Shri Narendra Modi. लेकिन देवियों और सज्जनों, मैं आपसे कहना चाहूँगा, जहाँ तक हेल्थ की बात है, नरेंद्र मोदी जी का प्रोग्राम या उनका डाइट शेड्यूल आप फॉलो नहीं कर पाएंगे। वो तो चार घंटे ही सोते हैं और वो तो विवाहित है नहीं, उनको देश की चिंता है। लेकिन आपके जीवन में ऐसा संभव नहीं हो पाएगा कि आप चार घंटे ही सो जाएं, है ना।
और मोदी जी तो मशरूम खाते हैं विदेशों से मंगाया हुआ, बहुत महंगा। आप ऐसा डाइट फॉलो कर पाएंगे क्या? मुझे लगता तो नहीं कि कर पाएंगे। इसलिए नरेंद्र मोदी जी का एग्ज़ाम्पल हम नहीं ले सकते हैं। एक और जो फिल्म फ्रैटर्निटी से पर्सन है, हमारे खिलाड़ी अक्षय कुमार, वो भी आठ बजे सो जाते हैं, वो सुबह चार बजे उठ जाते हैं, क्योंकि वो एक्टर हैं, उनके पीछे दस लोग खड़े हुए हैं। लेकिन आप एक्टर तो नहीं हैं, आप एक गृहस्थ जीवन में रहते हैं, शाम को आते हैं, टीवी भी देखना ज़रूरी है, बच्चों के साथ, बीवी के साथ टाइम स्पेंड करना भी ज़रूरी है। घर पे आते हैं, चैं चैं पे पे, ये तो चलता ही रहता है मित्रों, है कि नहीं? तो ऐसे एग्जाम्पल पहली बात आप फॉलो ना करें, किसी को आइडल ना लें, आइडल ना बनाएं, क्योंकि हर एक बॉडी टाइप अलग होती है, आपके शरीर की तासीर अलग होती है, इसलिए हर इंसान के लिए प्लान भी अलग होंगे। अपनी पांचों उंगलियां सब एक बराबर है क्या? आप बताइए मुझे, क्या एक बराबर है क्या? नहीं है। जब पांचों उंगलियां अपनी एक बराबर नहीं है तो हर एक इंसान के लिए एक ही एक्सरसाइज प्लान, एक ही डाइट प्लान कैसे संभव हो सकता है, बताइए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आपको एक्सरसाइज करना है। अगर आपके पास पैसे हैं, समय है, तो ज़रूर जिम जाइए और एक्सरसाइज करिए। जिम जो ट्रेनर हैं उनसे बोलिए कि मुझे प्लान बना के दीजिए, वो तो सबसे बेस्ट बात है। लेकिन ऐसे हमारे भाई और बहन जिनके पास पैसों की कमी है या जो समय का अभाव है जिनके जीवन में, उन्हें क्या करना है, एक बहुत सरल तरीका आपको बता देता हूँ मैं, रामबाण बता देता हूँ वेट कंट्रोल करने का। दस हज़ार स्टेप्स, सुबह से आप मान लो कि दस हज़ार स्टेप्स आपको चलना है। आजकल मोबाइल पे ऐसे ऐप हैं जो शाम तक आपको बता देंगे कि कितने स्टेप्स आप चले हो। तो समझो कि शाम को छः सात बजे आप देख रहे हो कि आपके चार हज़ार स्टेप्स तो पूरे हो गए हैं, छः हज़ार और चल लो, कहीं भी जाके चल लो, घर पे चल लो, माहौल का कोई अंतर नहीं है कि आप गार्डन में जाओगे तभी वॉकिंग करोगे, या कोई मैदान में जाओगे या स्टेडियम में जाओगे तभी वॉकिंग होगी, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कसौटी में गंगा वाला काम करो मित्रों, अपने घर पे दस हज़ार कदम चलना है, फिर देखो weight loss कैसे नहीं होता है। हमारे बॉडी को अगर मैं नॉर्मली बात करूं, पंद्रह सौ कैलोरी की रोज़ ज़रूरत है, तो ये हमारी बॉडी को मेंटेन करने के लिए भी तो चाहिए, सेल को भी चाहिए। हमारा जो बेसिक यूनिट वो सेल है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया होता है जो कि पावर हाउस कहलाता है, उसको एनर्जी चाहिए, एनर्जी तो कैलोरी से आएगी, पर पंद्रह सौ कैलोरी से ज़्यादा का इंटेक मत रखिए। अगर पंद्रह सौ कैलोरी से ज़्यादा इंटेक रखेंगे, समोसे, भजिया, चना भटूरा बैठ के आप खाएंगे तो वेट कैसे कंट्रोल कर पाएंगे, है कि नहीं? 1500 कैलोरी का याद रखना है। और अगर आप 10,000 स्टेप्स चलेंगे तो 400-500 कैलोरी आपकी ऐसे ही खर्च हो जाएगी उसमें, ठीक है। देखिए, फ्रांस में लोग लंबा जीवन जीते हैं और आपको फ्रांस के लोग कभी भी मोटे या ओबीज नहीं मिलेंगे। यूरोप में भी ऐसा ही ट्रेंड है। फ्रांस में क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि वो विश्वास रखते हैं आफ्टरनून सिएस्टा की। तो रात की जो नींद है वो ठीक से आपको आनी चाहिए। अगर आप ठीक से नहीं सो रहे हैं तो आपको, आपका वज़न कम नहीं हो पाएगा। डायरेक्ट रिलेशनशिप है। अगर आपकी नींद बराबर हो रही है, अगर आप रात को नहीं सो रहे हैं तो दोपहर में सो ले रहे हैं, किसी तरीके से आपकी एक दिन में 24 घंटे में मित्रों 8 घंटे नींद बहुत ज़रूरी है। अगर 8 घंटे आप सो लेंगे कोई भी तकलीफ़ आपको नहीं जाएगी, ठीक है। तो आपको सोना है अच्छे से और weight loss के लिए याद रखना है कि आपको डाइट का ध्यान रखना है, ज़्यादा तला गला नहीं खाना है, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को इंक्लूड करें अपने खाने में। जापान में क्या कहा जाता है, एक फेमस सेइंग है जापान की, वो हमें फॉलो करना है। जापानी लोग बड़े प्रोग्रेसिव होते हैं। उन्होंने क्या कहा है कि जितना खाना हम सोचते हैं क्या इतना पुलाव खाऊंगा, इतना चावल खाऊंगा, उसका आधा ही क्वांटिटी ले लो। और आप सोचते हैं वॉकिंग के लिए कि आज मैं 1 किलोमीटर चलूँगा, आज मैं 5000 कदम चलूँगा, उसको डबल कर दो और मुस्कुराओ 4 गुना। <laughs> ये आप करोगे तो आप देखोगे कि आप दुबले होते जाओगे। और योग करने से आपका वज़न कम होने वाला है। योग को प्रॉपरली सिस्टमेटिकली आप सीखें। कितने सारे यूट्यूब वीडियो आपको मिल जाएंगे, किताबें मिल जाएंगी। रामदेव बाबा जी आ रहे हैं सुबह रोज़ 5 बजे, ऐसे बहुत सारे कैंप्स आपके यहाँ पतंजलि चला रही होगी। मैं रियली मित्रों पतंजलि को सैल्यूट करता हूँ इस बारे में कि उनके ही प्रयास है कि आज हम विश्व योग दिवस भी मना रहे हैं। तो योग करें और आपस में सहयोग भी करें। अच्छा, जो शादीशुदा लोग हैं अगर उन्हें weight loss करना है तो वो सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो। सेक्सुअल एक्टिविटी ऐसी चीज़ है जो आपके वेट को, एक एक्टिविटी होती है, एक एक्सरसाइज होती है उसमें भी, तो आपका वेट धीरे-धीरे कम हो जाएगा। और मित्रों, आप नींद भी अच्छी ले रहे हैं, डाइट भी अच्छी ले रहे हैं, आपकी सेक्सुअल लाइफ भी बढ़िया है, वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह सब खा रहे हो, लेकिन प्रचुर मात्रा में अगर आप स्ट्रेस ले रहे हो तो आपका वेट कभी भी कम नहीं होगा। कृष्ण भगवान की बात याद रखना है, लिव फॉर टुडे।
आज सुबह दिन शुरू हुआ है, आज शाम को समाप्त होगा, उसके बीच में जो भी आप कर सकते हो करो। कल की बात कल देखेंगे। मस्त रहो मस्ती में, आग लगे बस्ती में। ये जीवन में आप नियम अपना लो। क्या कहा मैंने? मस्त रहो मस्ती में, आग लगे बस्ती में। ये आप अपना लोगे और आप खुद पे ध्यान दोगे तो आप देखेंगे धीरे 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 आपका वेट कम होता जाएगा। ठीक है मित्रों, जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देवियों और सज्जनों, फिर मिलता हूँ किसी और दिन किसी और हेल्थ हैक के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।